स्मस्कार, मैं कि शाम दिवस और चोदरी चरण सिंग के जनम दिवस आपके सामने मुखातिव हो रहा हूँ और चोदरी चरण सिंग के जीवन के कुछ परसंग आपके सामने परस्तुत करूँगा और जो आज की राजनितिक महौल में उनकी प्रसंगता का पता लगता है और एक राजनिति का वो दोर था जिसमें चोदरी चरण सिंग से राजनिता हुए और उनसे हमें प्रेणा मिलती है आज की राजनिति लोगों के सामने भी वो एक चुनोति के रूप में नजर आते हैं तो उनके कुछ परमुख जिवन परसंग और के बारे में बताऊंगा जिन से उनके व्यक्तित्व सोच के बारे में पता लगता है कि चोदरी साब का जनम के तैई दिसमर 1902 को नूरपूर बागपत में हुआ बहुत ही गरीब परिवार में एक जौंपडी मुन का जनम हुआ था और इस अपनी गरीबी को वो आजनम भूले नहीं उन्होंने खुद ने कहा था कि मैं खेत खलिया नहीं मैंने काम किया है कि चड़ में में पैदल चला हूँ तो उस जो सोच था उसका उनका वो आजनम उसे भूले नहीं और अपनी साथगी इमांदारी और कर्मठा को उन्होंने हमेशा अपनाया यूं तो चोजरी साब के बारे मैंने एक बाते हैं लेकिन मा आज का जो राजनितिक महाओल एक बड़ा सोर मुचरा जाती दर्मकार इस तरह का तो इस समिंद में कुछ बाते हैं मैं उनके जीवन के बताना चाहता हूं सोजरी साब कोलेज में पढ़ने लिए आगरा गए और वहां रहने लगे उन्हीं दिनों गांदी जी का सत्यागरे और आंदोलन शुर्वा 1922 में तो वह उनको सुनते रहते थे उनके लेख पढ़ते रहते थे उसमें च्छुआ छूट का विश्य था कि हमें भारत के अंदर जो च्छुआ चूट है यह बहुत बड़ी बिमारी है समाज में इसको इसको दूर करना चाहिए तो चरण सिंग ने इसे अपनाया और उस्टल में उन्होंने परचार सुरू करना सुरू कर जिए कि च्छुआ चूट है या ऐसा प्रिशता जो हम एक एक दूसरे वह उतनी समझ रहे हैं ऐसा बंद होना से यह तो उनके से पाटियों मजाग कर दिया कि आप किसी दलित के हांके खाना बनावा खाना खाके दिखाएं तो चौदरी साब ने चुनोंति सुईकार की उन्होंने एक दलित रसोये को बुलाया और उन्हें खाना बना के सब के सामने खाया तो इससे कोलेज और उस्टल में बड़ा तैल का मच गया और जो सौन वर्ग था उन्होंने सिकायत की कि साब यह हम तो यह यह आदमी है वह अचूत का खाना खागी अचूत के हाथ से खाना बना करके खाया है तो हम इसके साथ नहीं रह सकते तो अचूत के साथ नहीं रहा है तो आखिर में वार्डन को जुकना पड़ा और उनको ऑस्टल से बरतन वगेरा देना सुरू करके शुरू कर दिया और उनको अचूत नहीं माना गया तो ये चोधरी साथ काए कि मतलब अध्यनकाल में कोलेज जी उनमें उन्होंने जात्तिवाद और अचूत जो समुझा थी उसके खिलाफ उन्होंने सोटना और काम करना सुरू कर दिया था इसके बाद में वो गाज्याबाद में वकालत करने लगे तो वहां भी उन्होंने अपने जो रशोया रखा वो एक दलित समाज का रशोया रखा और ये आजिवन उनके साथ रहा बाद में जब ये लखनू चले गए मंत्री बने तो वह दलित रशोया उनके पास रहता था और जो उन दिनों जिस तरे की व्यवस्ता थी टोईलेट वगेरा की तो एक जमाद जिसको बोलते थे समाज में दली त्वरिक का वो सफाई करने आता था तो बच्चों ने भी उनको जमादार कहना सुरू किया तो चोजरी साहब ने सुन लिया तो उनको टोका बच्चों को कि इनको बाबा कहा करो जमादार नहीं करना है इनकी जद्यों और ये बहुत काम कर रहे हैं तो इस परकार उन्होंन अपनी बच्चों में भी शुरू से ही जाती पर था और यह चूट जो समस्या है इसके इसको समझने का उन्होंने द्यान देना शुरू किया और बच्चों में भी जातिवाद के परती जो सोच थी वो खतम थी उन्हों सर्शक में जब वो मुख्य मंतरी बड़े यूपी के पहली बार तो मत्वरा में जात और मत्वरा में अखवारों छपा की जात और खटीक समाज में खोशदारी हो गई है और वहां वहां का जो अमेले था खटीक उन्होंने भी आवाज उठाई चोजरी साथ के पास फाइल आई तो उन्होंने पूरी कहा कि इस बारे पूरी जांच होना चाहिए जांच के उन्होंने आदेश किया और जांच कराई तो पता लगा कि असल में वो जो यूवाद था या जगड़ा था वो खटीक और यह जो जाटों में इनके बीज था और वहां के रहने वाले उस गाम के जो जाट थे वो जाटों के सयो किया होगा उन्होंने तो इसको बजाए खटीक जाटों के खटीक और जाट के बीच में लड़ाई दिखाई तो वो दूठी पाए गई और उससे लेकिन उन्होंने जाती के नाम से या जाट के नाम से उस जा पंडित नहरु मेरिट में पंडित नहरु के समय की बात है मेरिट के थे वो मेरिट की जो कॉंगरिस के संग्ठनाक्तों चुना हुए उसमें चोद्री साहब के गुट के जो अन्युएइट समर्थक वो दिखाऊंजीत के आए आलांकि वो सब अलग अलग जातियों के थे और जिला देक्स से पंडित थे लेकिन लोगों ने पंडित नहरु के कान भी बढ़ दिये तो उन्होंने चोद्री साहब के लिए कमेंड कर दिया कि इन्हों तो जाटपना दिखा दिया तो यह जब चोद्री साहब को पता लगा तो उन्होंने बहुत बूरा लगा और उन्हों नहीं थी और बारत का जो समाजी की डांसा है उसमें जाति जातिन जनम लोगे तो वो तो उसका चिपक जाएगा लेकिन इस तरह से हमें जो देश की अमराजनिती कर रहे हैं देश का निर्मान कर रहे हैं उसमें किसी को जातिय नाम पर संबोति करना अच्छा नहीं है तो हीए अ दूसरी उन्होंने उप्य में रहते विए प्रस्ताल मंत्र मंधल में प्रस्ताव दिया था कि कोई मंत्री अपनी जाती समयलन में नहीं जाएगा और पंदेय पंथ सम मुख को टीक है कोई नहीं जाएगा लेकिन चोजरी चर्ण सिंग ने आज इवन इसको निभाया वो किसी जातिवादी अपनी जाती में या किसी भी जाती नहीं जबकि कुछ मंत्री आते जाते रहे तो इस तरह उन्होंने कभी भी इस जाती पर्था को लिया जात्यों दिर्म के नाम पर उन्होंने भेदवाओ करना कभी राजनिताओं के लिए कभी उचित नहीं समझा इसी परकार एक बार पंडेत नहरु को उन्होंने यह भी कि इस यह तो देश हमारा आट सो नो सो साल गुलाम रहा है इसके पीछे जाती और धर्म का खास योगदान है संकिर्णता जो कट्रता जाती है कट्रता है दार में कट्रता है उसकी वजह से हम गुलाम रहे तो उन्होंने एक परस्ताव दिया कि हमें अंतरजात्य व्या को प क्यूल सर्विसेज हैं आई एस है आई पीएस है कम से कम वहां से शुरुवात होनी चाहिए कि आई एस और आई पीएस के लिए जरूरियों किया जाए कि वह अंतरजात्य व्या करें यह अलग बात है कि पंड़ती ने उनके सुचाव को माना नहीं उन्होंने पंड़ती ने कि जबाव दिया कि वह यह चाती करना है यह एक व्यक्तिक अजाद्धी का मामला है और इसमें हम किसी को बात दे नहीं कर सकते हैं तो उनका प्रस्ताव माना नहीं गया लेकिन जाती परथा आजीवन उन्होंने जाती परथा और जातीवाद और धार्में संक्रम्ट्या के कि ख्लाव संगर्स किया है अपने विचार रहे हां वो आरण से आर्य समाज समाज उस दोर में आरष्माज का समाज के जागरन में बहुत बड़ा योग्ता रहा है और तमाम दार मीद्पखंडों रूडियों के आरे समाज मुखर था उस ताइम तो चरने सिंग ने इस बात को छुपाया नहीं कभी वह समाजी मांते थे लेकिन जाती संकंताया दार्मिक संकंता पाखंडों रूडियों को अडंबरों को उन्होंने कभी महत्यों नहीं दिया और कभी एक पंजाबी देनिक का ख़वार ने एक वार उन जब जनता पार्टी में आपस में चल रहा था वो केंद्रिय मुंत्री थे और उनको इस्तिफा देना प्राग्रम मुंत्री से तो पंजाब के ख़वार ने बड़ा लेख छापा था और उसमें यह लिग दिया कि जा जानिये जब तेर भी हो जाए तो उन्होंने एकर से चरण सिंग की परसंसा कि कि वहीं यह इनको बाहर निकालने से खतम नहीं हो जाएंगे लेकिन तोधरी साहब ने इसका भी बड़ा विरोध किया और संपादक को चिठी लिखी कि इस तरह की बासा मेरे लिए कम से कम नही कि जाने चाहिए जाते जाते वाद में श्वास नहीं करता मैं केंडर का मंत्रियों समयदानिक पच्पर हो और हमारा जो आंत्रे के संघर से यह चल रहा यह अलग बात है लेकिन इसको जातीर नहीं दीया जाना चाहिए तो इससे जाइर होता है कि वह कभी भी अपने आपको संकिन दाइरे में नहीं रखते थे एक एक अवसर पर उनके सांसद ने हश करके कह दिया वो उस ताइम कुछ गेउं के सीजन में काफी ठंड पड़ी थी तो पसल खराब हो गई तो उस सांसद में किपनी करी की जाट तो साफ गन्नाव होते हैं गेउं तो वो तेरे इसलिया में ज़्यादा नुक्सान नहीं है तो इस बात के उपर चन्न सिंग ने उनको डाटा कि तुम सांसद हो और सब जातियों से बोट ले करके जीत कैये हो इसमें जाटकारिया स्वाल कहां से आ गया तो इस तरह से उन्होंने जातिया संकिनता है उसका हमेश उन्होंने विरोध किया और जातिवाद को एक अभिशाप मांते थे इसी परकार दार्मे कट्रता जब जब भी इस तरह क्या मुद्दे हुए उन्होंने अखवारों लेह लिकर के उसका विरोध किया कि यह करना चाहता हूं कि इस इन जो मैंने पांच इतने उदान दिये है है उन्होंने कभी अपने स्वेम को किसी जाती से संब्दित रखना उचित नहीं माना बलकि उसका बहुत लिख करके वो विरोध करते हैं दूसरे हम उनके व्यक्तित्व में आगे चलते हैं तो उनमें समयदन शीलता बहुत ही प्रकट होती है समय समय पर देखते हैं कि वो उनके जो मानुए गरिमा है समयदन सिलता है माना मुल्ल है उनकी परती उनमें हमेशा एक संक्रप रहा कि इनको छोड़ना नहीं है इस यह जैसे पटवारियों कि अरताल की वज़े से पटवारियों का पदी खत्तम कर दिया गया था और तो इस वारे में कुछ नहीं कर सकता लेकिन उन्होंने उसके लिए पर्तिमा पट्वारियेगर पर मन्यादर बेजना शुरू कर गया पर्तिमा उनके तनुखा अपनी तनुखा में से और एक निश्चित रखम उनको पट्वारियेगर वह बहुत वर्सों तक बेजते रहे एक लड़का देवराज मेर्ट का था देवराज गिरी गोस्वा में जो बहुत गरीव था और उनका नमर आ गया रोग तक मेडिकल कोलेज मेडिकल की पड़ाई में तो वो चोदरी साहब के पास आए कि हमारे पास तो पैसे नहीं है और यह लड़के का नमर आ गया तो उस टाइम चोदरी साहब ने उसको चार-पांच साल तक अपने तुनका में से कुछ पैसा बेजते थे और जब उनके पास नहीं बजता तो ऐसे भी परमान मिल रहे हैं कि वो दूसरों से जो संपन लोग थे उनको कहकर कि उसके पास पैसे बिज़ाते रहें यह भी उनकी जो सम प्रदान मंतरी रहें बाद में दिल्ली में तो वहां एक एक समय पर बार से आये तो एक बच्चा जो वहां काम चल रहा था निर्मान कारिये तो एक बहुत महिला समीक का बच्चा बहुत ही कमजौर उनको नजरार वो रो रहा था तो उन्होंने वो चलते चलते रुप गए और उसको पूछा कि इतना कमजोर क्यों है कि साथ ये बिमार है और दोई ले नहीं सकते तो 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 निर्द नवर्ग है उसके परती वो हमेशा सोचते रहते और बहुत ही दुखी रहते थे उनके बारे में सोचते कि इनका क्या होगा अखवारों में इस तरह के संस्मेंट चपते थे कि एक बार जब वो अखवार पड़ रहे थे कोई अंगरी जी का अखवार था इंडिन एक्सप्रेश या कुछ और तो उसमें बिहार की उनके सामने गिरीम महिलाओं के फॉप्ट वाई जिन गतन आदा ड़कावा था उनके पास कपड़ी भी नहीं थे तो चोजिशाव के अंखो माँ स्वावे और रामला से पास्वान मिद लिया तो उन्हों देखा चोजिशाव रो रहे हैं तो उन्हों पुछा कि साब क्या बात होगी कुल तकलीफ है तो चर्ण शिन उतर दिया कि देखो महरा देश में कितनी गरीबी है और इन दोगों पास पेनने के कपड़ भी नहीं है हमने क्या किया तो इस तरह अपने आपको अपने आपका मतलब राज देती जो जमात है जो नेताओं की जमात है उसको वो मानते हैं कि हम अपरा दी है जो हमने जो गरीब वरग है उसके लिए हम कुछ अधिक नहीं कर पाए तो इस तरह से उन्हों में जो जासा कि मैंने बताया वो गरीब घर से थे तो उनकी सादगी को उन्होंने कभी नहीं छोड़ा दो जोड़ी कपड़ों से जद्धा उन्होंने कभी उनके पास कपड़े नेरे दो दो ती दो जोड़ी कमीज इस तरह से वो रहते थे और डाक्टर्स संक्रजाल सर्मा ने अपने संस उन्होंने लिखा है कि चोजर चरण सिंग्ग को चेरे पर सादगी लाने के लिए को नाट कियता करने जोड़त नहीं थी उनके खून में रमावा था कि ये आदमी गरीबियों में परती बहुत चिंद्धित है और बहुत सिद्धे डंग से रह कारिम तो विपक्षी दलोल में हमेशा लेताओन उनकी परस्ण साकी इमांदारी के लिए वो बार-बार कहते भी रहते थे कि बश्टाचार वो उपर से निचे तक पहलता है अगर देश के नेता सही हो जाए इमांदार बन जाए तो निच्चे वालों की इमत में होगी बश मुंतरी बने ग्रह मुंतरी बने तो उनके वहां फैल जाते थी वह चोदरी साब ग्रह मुंतर वाला आ गया उनके पास और अब वो पिछे पड़ जाएंगे बश्राचारी ओगे तो उट्रूमेटिक ही वहां लोग काम करने लग जाते और यह वाकाइदा उनके जो टेलेक् विवाग बदलता तो उस विवाग में अगर जंता से सिदा जुड़ा होता तो उसका जंता पर बहुत असर पड़ता है और यह किवदंती समझे या कानी फैल गी थी वहां यूटी में कि चोदरी चनल सिंग वह बहुत बदर करके और गूमते रहते हैं और यह देखते हैं क को कौन का बेइमानी करता है इस तरह की एक काहनी फैल गई थी यूटी के अंदर तो उससे उनकी इमांदारी का पता लगता है एक उनका जब वो मुख्यमंत्री बने तो देनिक दिन्मान साब्ताइक दिन्मान के एक संबादातों टीम गई थी उनके पास इंट्री लेने के लिए तो उनका उस टाइम और इंट्रीवी देख्यवे कहा था कि मेरा आगरे तीन बातों पर है और वो है जनता को पूरा-पूरा इंसाफ मिले बस्टाचार बंदों और शरकार पर जनता का पूरा बरुशा हो इन तीन बातों को लेकर मुख्य बात उनने बताई कि इन ती इन बातों पर मेरा जोर रहेगा तो इस तरह से वह उन्होंने अपनी एक जवाब देए जनता के परती हमेशा परकट की है कि हम जो यह डेमोक्रेटि सिस्टम है और वेलफेर स्टेट है तो राज नेता है या मंत्री है उसकी बड़ी जिम्मेदारी होती है कि वह जनता के प परकट होता है जो हम बार-बार हम देखते रहते हैं पढ़ते रहते हैं उनके बारे न एक कर्मठता उनकी करम योगी थे वह इतनी मेहनत करते थे कि सुबह सच्वाले में जाते तो रात के नो-दस बज़े ही वह गर पर आते दो पर एक लंच लेने वह कभी नहीं आये वही पर कोई नास्ता कर लेते थे लेकिन आते नहीं थे और एक उन्होंने जनता का जो जो जनता की दिक्कतें थी प्रेशानियां कटनाई थी तो उन्होंने एक दिन रखावा था अब ताम एक दिन डाग डे बोलते थे उनमें कि जनता के उनके पास बहुत पत्तर आते थे एक दिन रखावा था, उस दिन वो और कोई काम नहीं करते थे, पूरे स्टाफ को ले करके और जो जमता के पत्तर आये हुय थे, उन शब पर वो कारवाई करते और ये पत्तर जरूर नहीं कि उनके डिपार्टमेंटें से संबन देते होते थे, वो अन्य डिपार्टमेंट के बाबत भी होते थे तो जो अन्य डिपार्टमेंट के लिए होते वो उनको भुला करके जो पीए है वहाँ का सेकेट्री है उसको भुला करके उनको फॉप देते और हरेक उसके उपर निगराने रखते थे और पत्र में भी उनका मानना था कि पोस्ट कार्ट डालना कोई बूर करके अपने ओफिस में डाग डे के दिन पूरी जुम्ता के जो शिकायते आती उनका वो निफ्टारा करते थे यह उनके मतलब चोदरी चरण सिंग को ही इसका अफ्रे है दूसरा उनके जो समयजानिक संस्ता हैं या लोक्ताम तरी मुल्ले हैं उनके पड़ते भी वो समर्प सब्सक्राइब कर दोरान कभी कोई पर मिरे लेकिन कभी किसी इस बद्दी खिपड़ी नहीं की शालिमता से जवाब देते हैं और उनके वह कुछ भी बोले लेकिन वह अपने शालिमता से जवाब दिया करते थे और जब वो विपक्स में थे तो उनके बहुत नजदी की एक विदायक ने जो सत्तापक सवस्कु तरफ चपल फेंग दी तो उस बाद में जब चोदरी चनल सेंग मुख्य मंतरी बढ़े तो वह बहुत कलोज में थे चनल सेंग के यह माना जाता था कि यह मंतरी बढ़ेंगे लेकिन विदान स्वाव में जो गलता रिकत थी उसको उन्हों जो तरीका है उसके पड़ी वो बहुत समर्पित थे और उसको कभी उसकी गरिमा के साथ खिलवार नहीं किया यह उनकी बहुत बड़ी देन थी जब सेंटर में वह बहुत लेट आये और जब इससे पहले उन्होंने विपक्स को एक करने का भी बहुत बड़ा काम किया था ज जब तक विपक्स एक नहीं होगा तो यह जो एक ही पार्ट या सासन सलता रहेगा लोग तुम तर्में विपक्स का मद्पूत होना बहुत जुरूरी है वो अकसर यह कते रहते थे और इसके लिए विपक्स ही एकता के लिए उन्होंने बहुत प्रियास किया और काफी पहले सफलता मिली उनको तोत्र पचेतर में उन्होंने कर लिया था और बाद में जब अमर्जेंसी लगी और उसका प्रिनाम यह वा कि उन्हों सो सत्तर में जैप्रिकास नारायन को ने उनको महत्र दिया और यह जंता पार्टी का निर्मान हुआ जंता पार्टा के सासलरे उन्होंने हमेंशा के आर्थिक नित्टीग अ इना जुट्यीर हिन से देश में विरोज गड़ए कम हो गिए बारबार इस बात Entin Jeff जोड दिया करते थे और यू नहीं है कि वहां जाके मंत्री मंडल में बैठ गए और चाग पानी पीके आगे वापिस ऐसा उनका नहीं था वो अमेशा एक पुछ तैयारी करके मंत्री मंडल में आते और अपनी विचार रखते थे और जंता पार्टी एस हासन के दोरान जो गी जो वह चाते थे जिस रखतार से वो काम नहीं हो वो पाया लेकिन फिर भी उन्होंने ग्रामिन जो मंत्रा कि आज वाज गया है में अर ग्रमिन मंत्राले की यह उनकी बहुत बड़ी बड़ा योगडाल है और वो हमेसा पार्लेमेंट में भी कहा है उन्होंने कि बेरोजगारी अगर दूर करनी है तो हमें कुटीर और लगू उद्धोगों पर जोर देना पड़ेगा रख बारी उद्धोग भी रखवा बड़े उद्धोग भी लेकिन बड़े उद्धोगों बढने वाले माल को आप बार वेजो और यहां जो देश की इतनी बेरोजगारी है उसका निदान तभी होगा जब लगू और कुटीर जोग को प्रोचान दिये जाएगा यह उनका एक बहुत बड़ी सोच है जिसको बाद कि आज के निता करते हैं या नहीं करते हैं वो एक अलग बात है लेकिन उनके आर्थिक किताब लिखी बारी वर्कम किताब थी भारत का अर्थिक संकट कारण और निदान तो इस किताब के बाद में उन्हें अर्थ सास्तिनल भी माना और यह विदेश की निर्श्टिम भी वो उनकी किताब चल रही है तो इस तरह से इना इस आदमी ने अपने आजिवन गां किसान मजदूर और ग्रीब के लिए संगर् तो इसलिए इसी से परवावित हो करके और मैंने उनके जीवने लिखी यह पिसान परनेता चोद्री चरण सिंग्ग और इसी से कुछ परसंग मैंने आपको बताए है जन सरोकार मंस टौंक का और आप सब ने सुना इसके लिए धन्यवाद नमस्कार झाल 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 झाल